नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल ससे सेलेक्टर में दोस्तों आज की इस वीडियो में में लेकर आया हूँ एक पॉश्चन जो एपी का है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का है सम अफ अरिथमेटिक प्रोग्रेशन मगर उसमें हर टम खुद सम और इस तरह की 25 टम्स है और उनका एवरेज 1 by 25 तो एवन प्लस एटू का मतलब होता है उन सबके सम का एवरेज होता है तो आईए देखिन दोस्तों इस क्वेशन को हम लोग कैसे करेंगे गीवन यह है कि एवन 3 के बराबर एटू 3 प्लस 7 है एटू 3 प्लस 7 प्लस 11 है और य यह बिल बी 3 प्लस 7 प्लस 11 एटू टम्स तक जाएगा अब यह एपी बन रही है एपी का जो फ़र्स तरम है वो 3 दे रखा है और जो डिफरेंस है वो 4 है 7 मैंनस 3 4 तो सम उफ एटू टम्स को फॉर्मूला होगा एट बाइटू 2 एटू प्लस एट मैंनस 1 इंटू दी एट की वैल्यू यहां पर एट रहने दीजै अभी हमें पता है 25 बट अभी हमें रोप जब्स तू हो जाए गई है एटू प्लस तू कॉमन ले लिया जाए अगर तो फू एटू प्लस वान 2 से 2 cancer हो जाएगा, so sum of n terms will be n into 2n plus 1 और 2n square plus n, दोस्तों ये इस series की nth term है, sum of n terms है बट a n की value है अगर इसका sum निकालना है, a1 से a25 तक का, तो इसको summation लगा देंगे, summation of a n तो this will be summation of n square plus summation of n, दोस्तों इसको अगली slide में बताने वाला हमें, हमारे पास जो nth term आई है, that is 2n square plus n मैं आगे बढ़ मुझ से पहले आपको एक बता दों कि 1 plus 2 plus 3, sum of n natural numbers का formula होता है, n into n plus 1 by 2 और 1 square plus 2 square plus 3 square, n square, sum of squares of n natural numbers, n plus 1, 2n plus 1 upon 6 होता है, यहां इसका use कैसे होगा, कि another term है यह, so a1, a2, a3, अगर सबका sum निकालना है, तो हम लोग sigma लगा देंगे, यहां पर भी sigma of 2n square plus n होता है, इसको अगर हम लोग सॉल करें, तो twice summation of n square, summation of n बने का, and this will be twice n, n plus 1, 2n plus 1 by 6, जो मैं अभी आपको बता है, यहां पर, and summation of n, n into n plus 1 by 2, 1 plus n का value, अगर दोस्तों यह summation of n, s n बनेगा, a1, a2, a3, a1, a2, a3, a n तक का जो sum है, that comes out to be this, और हमें इसको divide करना है, मैं calculate करना है, 1 upon 25 और n की value 25 हो, यहां पर n से divide कर दिया जाए, अगर इसको, यह बन जाएगा, 1 upon 25, twice, 25, 25 plus 1, 26, 25, 2 is a 51, upon 6 बनेगा यह, और यहां पर यह 25 into 26 by 2, तब आप देख सकते हैं, दोस्तों यह 25 इन दोनों को LCM लेकर हम लोगा, इन दोनों को common लेकर 25 से divide कर सकते हैं, तो जो final answer हमारे पास आएगा, हो जाएगा, 26 को भी common लेलिया जाएगा, यहां पर हमारे पास 2 into, यह cancel out कर जाएगा है, और यह 17 हो जाएगा, 17 plus 1 by 2, 26 common लेकर 26, 17 to the 34 plus 1 35 by 2, और 2 से cancel out कर जाएगा, 13, 13, 5 is a 65, 13, 3 is a 39, और 645, दोस्तों, इसका average आजाएगा, 455, question concept, 455 है, यह जो value आएगी, 1 by 25 और जो पूरा solve करने पर आएगा, that comes out to be 455, जो मैनी में पराते है, solve करके बताएगा, आशा है दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आया, अमरे वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर सब्सक्रेब करें,